अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Abdullah Afridi from GM Corporation. और आज इस वीडियो में रिव्यू करने वाला हूँ norinco cq-a 223 bore. ये एग्जैक्टली M4 AR 15 की क्लोन कॉपी है और काफ़ी बेहतरीन ऑप्शन है, रिलायबल है सेल्फ डिफेंस के लिए। चाइनीज़ मिलिट्री फोर्सेस और जितनी भी फोर्सेस है वो इसी राइफ़ल को अपनी सर्विस में इस्तेमाल करते हैं, तो आप इससे भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये राइफ़ल कितनी रिलायबल है। और जिन लोगों ने भी इसको परचेज़ किया है सेल्फ डिफेंस के लिए वो काफ़ी सेटिस्फाइड है इससे। इससे पहले भी मैंने इस पर रिव्यू बनाया था, लेकिन उस टाइम इसकी प्राइस टैग थोड़ी सी ज़्यादा थी और अब इस वीडियो में मैं आपको इसकी एंड में इसकी जो लेटेस्ट रेट है उसके हिसाब से मैं आपको बताऊंगा कि पाकिस्तानी मार्केट में आजकल क्या रेट चल रहा है norinco cqa का। तो वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को भी दबाएं ताकि आने वाले हमारी जितनी भी फायर आर्म्स रिलेटेड वीडियोस है उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। शुक्रिया, स्टार्ट करते हैं। norinco cqa ये इस तरह की कार्डबोर्ड की बॉक्स में आती है। बॉक्स को ओपन करते हैं, ये इसके साथ एक खाली बोतल है ऑयल के लिए, इसमें आप ऑयल डाल सकते हैं, फिर इसके थ्रू पे आप सफाई भी कर सकते हैं। ये इसका मज़ल ब्रेक है, ठीक है, ये देखें आप, ये अभी हम लगाएंगे फिर मैं आपको इसका तरीका समझा देता हूँ। एक स्लिंग इसके साथ आपको मिलता है, सफाई टूल्स, डिफरेंट टूल्स आपको इसमें मिल जाती है सफाई के लिए। ये देखें आप, दो मैगज़ीन आपको इसके साथ मिल जाती है। और इससे पहले जो राइफल्स आई है पाकिस्तान में इंपोर्ट हुई है 2021 से, ये CQA जो है ये 2022 मॉडल है, 2022 प्रोडक्शन है। इसके साथ norinco कंपनी ने काफ़ी खूबसूरत हार्ड मटेरियल से, प्लास्टिक से बना हुआ मैगज़ीन इस बार इसके साथ भेजा है और काफ़ी खूबसूरत मैगज़ीन है। तो राइफल की तरफ आते हैं। norinco cqa ये बिल्कुल एग्जैक्टली M4 AR 15 की क्लोन कॉपी है, चाइनीज़ मेड। और यूजुअली जब ये इंपोर्ट होती है तो ये 18 इंचेस के साथ इंपोर्ट होती है, लेकिन आप इसको यहाँ से छोटा कर सकते हैं। लेकिन अगर आप लंबी बैरल इस्तेमाल करना चाहते हैं तो ये मज़ल आप यहाँ भी लगा सकते हैं। जो M4 Colt वाली है वो साढ़े चौदह इंचेस की बैरल के साथ आती है। तो यहाँ से आप इसको छोटा कर सकते हैं, ये मज़ल यहाँ पे लगा ले, इसको फिट कर दे।
तो अभी ये बिल्कुल एग्जैक्टली कोल्ट M4 size में ये बन गई है। साढ़े चौदह inches barrel length Colt M four की भी होती है और इसकी भी अभी साढ़े चौदह इंचज़ की लेंथ बैरल लेंथ हो गई है। ये एग्जैक्टली AR fifteen mechanism पे बना हुआ है, इसमें कुछ भी डिफरेंस नहीं है और ये semi automatic version है। तो अगर आपके पास दो सौ बोर का लाइसेंस है, आप आसानी से इसको अपने लाइसेंस पे चढ़ा सकते हैं। एडजस्टेबल बट स्टॉक है और यहाँ से आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं अपने हाइट साइज़ के मुताबिक। पिस्टल ग्रिप, बट स्टॉक और फोर ग्रिप्स ये पॉलीमर से बने हुई है और इसमें आप AR fifteen की जो डिफरेंट एसेसरीज है वो आप लगा सकते हैं। फोर ग्रिप आपको मिल जाता है, यहाँ पे चाइनीज़ फोर ग्रिप्स मिल जाती है। तो अगर आप दूसरा फोर ग्रिप्स लगाना चाहते हैं तो यहाँ से आप उसको उतार देंगे, लेकिन जो कोल्ट M4 होती है वो यूजुअली काफ़ी आसानी से इसको आप पीछे करते हैं तो ये निकल जाती है, लेकिन चाइनीज़ में आप स्क्रू को इस्तेमाल करेंगे उसके थ्रू फिर आप इसको उतार सकते हैं। बाकी मैकेनिज़्म एग्जैक्टली उसी तरह है, उसमें कुछ भी फ़र्क नहीं है। ये semi automatic version है और जो नेटो वर्जन होती है कोल्ट वो ऑटोमेटिक आती है, थ्री थ्री ब्रस्ट आती है। इस साइड पे जब आप इसको करते हैं, इस लीवर को, सेफ्टी लीवर को, तो ये लॉक हो जाता है। लेकिन ये यूजुअली इस तरह काम करता है कि जब आप इसको लोड करेंगे फिर ये सेफ एक्शन में जाएगा, जब ये लोड नहीं होगा फिर ये सेफ एक्शन में नहीं जाएगा। और ये लीवर जो है इसका, ये जब आप दूसरा मैगजीन डालते हैं, लोडेड मैगजीन डालते हैं, आपका एक मैगजीन एम्प्टी हो जाए, दूसरा मैगजीन आप डालते हैं तो आपको दोबारा यहाँ से लोड करने की ज़रूरत नहीं है। आप डायरेक्ट इस लीवर को प्रेस करते हैं तो ये डायरेक्ट रेडी हो जाता है। ये इसका मैगजीन रिलीज़ बटन है और यहाँ पे मेड इन चाइना लिखा हुआ है और इसका सीरियल नंबर, सीरियल नंबर के बाद जो दो हिस्से होते हैं, अगर वो 20 हो, 21 हो, 22 हो, तो वो इंडिकेट करता है कि ये राइफल 2022 प्रोडक्शन है, 2021 प्रोडक्शन है। यहाँ पे ये 2022 प्रोडक्शन है और 2022 प्रोडक्शन में आ, इनकी जो क्वालिटी है, जो फिनिशिंग है, वो norinco कंपनी ने और भी परफेक्ट की हुई है। यहाँ पे आपको norinco का लोगो मिल जाता है, C Q A cal दो सौ तेईस Remington semi auto. Usually Pakistan में आ, आपको नेटो की गोलियाँ मिलती है 5.56 mm और राइफल पे दो सौ तेईस रेमिंगटन लिखा होता है। लेकिन आजकल जितनी भी राइफल्स आती है, अगर वो दो सौ तेईस रेमिंगटन है और 5.56 mm है, दोनों पे आप 5.56 नेटो की गोलियां चला सकते हैं, रेमिंगटन की गोलियां चला सकते हैं, क्योंकि उसकी जो मैकेनिज़्म है वो अब दोनों बुलेट्स के लिए वो बनाते हैं, कंपनीज बनाते हैं। तो यहाँ पे आप मिसगाइड ना हुआ करें, आप इसमें 5.56 नेटो की गोलियाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी बैरल को कोई भी फॉल्ट नहीं होगा, कोई भी मेलफंक्शंस आपको नहीं आएगा, तो उससे आप बेफिक्र रहें। बाकी ये बहुत ही रिलायबल राइफ़ल है और चाइनीज़ जो फोर्सेस है वो अपनी ही प्रोडक्शन, अपनी ही राइफ़ल इस्तेमाल करते हैं, तो ऑब्वियसली आप वहाँ से भी आ, पिक कर सकते हैं कि मतलब ये कितनी रिलायबल ऑप्शन है सेल्फ डिफेंस के लिए। और इसकी जो प्राइस टैग है वो भी काफ़ी मुनासिब है। जो इम्पोर्टेड राइफ़ल में सबसे सस्ती राइफ़ल्स आपको मिलती है वो norinco की ही मिलती है, तो इस वजह से भी ये एक अच्छा ऑप्शन होता है। और लोकल इंडस्ट्री से मैं ज़्यादा norinco को रिकमेंड करता हूँ, क्योंकि फिर उसकी रिसेल वैल्यू भी होती है, और जो लोकल यहाँ पे बनती है तो उसकी रिसेल वैल्यू कोई भी नहीं होती। ओवरऑल लेंथ की बात करते हैं तो यहाँ से लेकर यहाँ तक इसकी कंप्लीट जो लेंथ है वो 30 इंचेस तक है, लेकिन जब आप इसकी बट स्टॉक को एडजस्ट करते हैं, एक्सटेंड करते हैं, तो फिर 34 इंचेस तक इसकी कंप्लीट लेंथ चली जाती है। साढ़े चौदह इंचेस की बैरल लेंथ है, लेकिन जब आप इसमें ये बैरल लगाते हैं तो फिर अठारह इंचेस तक इसकी बैरल लेंथ चली जाती है। वेट इसका इस कंडीशन में जब इसमें बुलेट्स ना हो, एम्प्टी मैगजीन इसमें लगा हो, तो फिर 3.3 केजीज इसका कंप्लीट वेट बनता है। हल्का वेट है, आप आसानी से कैरी कर सकते हैं। हल्का वेट ये एडवांटेज होता है कि कैरी करने में आपको तंग नहीं करता। तो अगर आप इसमें डिफरेंट एसेसरीज लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं, या 15 की डिफरेंट एसेसरीज मिलती है यहाँ पे हयाताबाद में कारखानों मार्केट में, तो वहाँ से आप पिक कर सकते हैं, इंडस्ट्रियल स्टेट से ले सकते हैं। पाकिस्तान में आपको दूसरी जगह से भी मिल जाएगी, तो आप उसमें मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। अभी इसकी प्राइस टैग के ऊपर आते हैं तो norinco CQA 223 bore M4 की डिटेल्स आपने देख ली है। ये बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन है सेल्फ डिफेंस के लिए, और प्राइस टैग के हिसाब से अगर आप प्राइस टैग को देखना चाहते हैं तो सबसे मुनासिब जो प्राइस टैग है वो आपको इम्पोर्टेड राइफ़ल में इस राइफ़ल का मिलता है। बहुत ही कम रेट में आपको ये मिल जाता है और बहुत ही रिलायबल ऑप्शन है। अभी तक हमने जितनी भी इसको सेल आउट किया है norinco cq को, कभी भी किसी कस्टमर से इसके बारे में कंप्लेंट नहीं सुना। और चाइनीज़ जितनी भी मिलिट्री है, फोर्सेस है, वो इसी राइफ़ल को इस्तेमाल करती हैं अपनी सेल्फ डिफेंस के लिए, सर्विस के लिए, सर्विस लाइफ में इसी राइफ़ल को इस्तेमाल करती है। तो आप इससे भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये राइफ़ल कितनी रिलायबल है सेल्फ डिफेंस के लिए, हर तरह कंडीशन में ये पास हो जाता है। और बैरल लाइफ इसकी ट्वेंटी थाउजेंड बैरल लाइफ है, वारंटी जो आपको norinco कंपनी प्रोवाइड करती है। और इसकी जो मजल वेलोसिटी है वो आपको आठ सौ चौरासी मिलीमीटर पर सेकंड आपको मिलता है। और इफेक्टिव रेंज इसका राइफल का यूजुअली दो सौ तेईस, दो सौ बाईस बोर का यूजुअली दो सौ मीटर से लेकर तीन सौ मीटर तक इसका इफेक्टिव रेंज होता है। इफेक्टिव रेंज से मुराद के ये 200-300 मीटर में अपने टारगेट को एग्जैक्टली हिट करता है। फिर उसके बाद ये और भी आगे जाता है, लेकिन 200-300 मीटर तक इसका इफेक्टिव रेंज होता है। प्राइस टैग के ऊपर आते हैं तो norinco cqa आजकल पाकिस्तानी मार्केट में आपको मिल जाता है दो लाख बीस हज़ार से लेकर दो लाख पैंतीस हज़ार में। ये प्राइस टैग वेरी करता है, डिपेंड करता है, आ, कभी नीचे होती है कभी ऊपर चली जाती है, लेकिन हमेशा CQ जो है आपको कम ही रेट में मिलता है इम्पोर्टेड राइफल्स में। और norinco को मैं ज़्यादा प्रेफर करता हूँ लोकल फायर आर्म, लोकल राइफल से, क्योंकि इम्पोर्टेड राइफल की हमेशा एक वैल्यू होती है, वो कभी भी ख़राब नहीं होती है। अगर आप इसको रिसेल करना चाहते हैं तो हमेशा इसको कर सकते हैं। लोकल राइफल को आप कभी भी रिसेल उसी तरह नहीं कर सकते जिस तरह इम्पोर्टेड राइफल सेल होती है। तो आई विल डेफिनेटली सजेस्ट, अगर आपके पास दो सौ तेईस बोर का लाइसेंस है, आप norinco cqa purchase कर सकते हैं सेल्फ डिफेंस के लिए, इसमें आपको कोई भी मल फंक्शंस नहीं आएगी। तो अगर आप लोगों ने हमारे साथ कंटेक्ट करना है norinco के हवाले से, तो आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक पेज और गूगल से आप हमारा कंटेक्ट नंबर ले सकते हैं और वहाँ से आपको हमारा कंपनी एड्रेस भी मिल जाएगा। जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए इंशाल्लाह हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। तो दैट्स इट, ये थी हमारी आज की वीडियो norinco cqa के हवाले से। हम मुलाकात करेंगे अगले वीडियो में। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।